हेलो बच्चा लोग, 2024 के सेकंड एग्जामिनेशन का हो चुका है अंत और आप में से बहुत सारे बच्चों ने शायद अपीयर किया हो या फिर बहुत सारे बच्चे अब 2025 के पहले एग्जामिनेशन के लिए तैयारी करना स्टार्ट कर रहे होंगे। तो अब ये बिल्कुल सही समय है आप लोगों से बात करने का, तो मैं आज बात करने आया हूँ 2025 के पहले एग्ज़ाम के लिए आपको कैसे शुरुआत करनी चाहिए। हालांकि मैंने करीब दो महीने पहले भी आप लोगों को एक स्ट्रैटेजी सेशन शेयर किया था जिसके अंदर मैंने 2025 को लेकर टारगेट किया था, तो आप उसे भी देख सकते हैं। और उन दो महीनों में अगर आपने चीज़ों को उस हिसाब से तैयार किया है तो आप डेफिनेटली एक बहुत बेटर पोजीशन में हैं, और अगर नहीं किया है तो अभी भी बहुत ज़्यादा समय नहीं बीता है बेटा, हमारे पास अच्छा खासा छः महीने तक का समय है, इस साल के तीन महीने और अगले साल के तीन महीने। तो इन छः महीनों में जो डिफ़िकल्टी आपको आने वाली है उनको दूर करना है और जो चीज़ इम्पॉसिबल सी लगती है उसे पॉसिबल साकार करके दिखाना है, है ना। तो बहुत बेसिक से बारे में बात करूंगा, चीज़ों के बारे में बात करूंगा, और बहुत सारे बच्चों को बिल्कुल बेसिक डिटेल्स के बारे में भी नहीं पता होता तो मैं उसके बारे में भी बात करूंगा, और फिर उसके बाद प्रिपरेशन कैसे होनी है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा देर इधर उधर की बातें ना करते हुए। तो सबसे पहले मैं जो जानना चाहता हूं या फिर बच्चों को बताना चाहता हूं वो ये है कि NDA 2025 के एग्जामिनेशन की डेट्स वगैरह क्या है, टेंटेटिव डेट्स हैं ये, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग बात करें कि नोटिफिकेशन रिलीज कब हो जाएगी बेटा, नोटिफिकेशन रिलीज होगी 11 दिसंबर 2024 को, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन भी सेम डे से स्टार्ट हो जाएगी और जो रजिस्ट्रेशन एंडिंग होगी वो इकतीस दिसंबर होगी। करीब करीब आपको 20 दिन दिए जाएंगे रजिस्ट्रेशन करने के। तो सभी बच्चों को तो ये मैं बोलूँगा जैसे ही रजिस्ट्रेशन डेट चालू हो तो पहले दो दिन को छोड़कर आप तीसरे चौथे दिन तक फाइनली भर दीजिए, क्योंकि जब रजिस्ट्रेशन चालू होती है तब भी बहुत सारे बच्चे एक साथ फॉर्म भर रहे होते हैं तो वेबसाइट हैंग हो जाती है, और जब आखिरी दिन आता है तब भी बहुत सारे बच्चे आ, देर से जागने वाले बच्चे जो है लास्ट में भर रहे होते हैं तो तब भी वेबसाइट हैंग हो जाती है। तो आप अपने आप को सेफ रखते हुए बेटा दो से तीन दिन बाद फॉर्म ज़रूर भर लें और अपने आप को सिक्योर कर लें, ठीक है। तो ये तो हो गया रजिस्ट्रेशन एंडिंग डेट जिसे पहले पहले आपको भर देना है। और एडमिट कार्ड जो है बेटा, क्योंकि एग्जाम हमारा थर्टीन अप्रैल को है तो मार्च के फोर्थ वीक तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, या फिर अगर वो भी नहीं है तो तेरह तारीख से सात दिन पहले तक लास्ट डे होता है। मैं फिर से बोलूंगा, अगर तेरह अप्रैल को एग्जाम है तो उससे जस्ट एक हफ्ता पहले आखिरी दिन होता है जिसमें एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा। आप चाहे जितने मर्जी पुराने एग्जामिनेशन दे चुके हो तो आप उसमें देख सकते हैं, एक हफ्ते पहले एडमिट कार्ड आ जाता है, तो आपको उसको लेकर निश्चिंत नहीं होना है।
आ, मतलब उसमें लेकर परेशान नहीं होना, निश्चिंत रहना है, है ना। तेरह अप्रैल 2025 को एग्जामिनेशन हो जाएगा, ठीक है, और फर्स्ट वीक ऑफ मार्च को बेटा डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट हो जाएगा। मई से जून के बीच में बेटा आपके इंटरव्यू डेट शेड्यूल कर दिए जाएंगे। तो ये इसमें एग्जाम डेट के अलावा बाकी सारे ये नोटिफिकेशन रिलीज डेट और एग्जाम डेट ये दोनों फिक्स्ड हैं, बाकी सब टेंटेटिव डेट्स हैं, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर NDA 2 2025 के जो आ, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि नहीं मेरे को थोड़ा समय लगेगा, मैं किसी चीज़ की तैयारी कर रहा हूँ या फिर मेरे बेसिक्स अभी कमज़ोर हैं, तो NDA 2 2025 को अगर आप टारगेट कर रहे हो तो उसके लिए भी आप देख लो 28 मई को 2025 में जो है वो आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो जाएगा, साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा। एंडिंग डेट रजिस्ट्रेशन की बेटा 17 जून है, तो करीब 20 दिन यहाँ पर भी आपको मिल रहे हैं। फोर्थ वीक ऑफ अगस्त को एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा, 14 सितंबर को पेपर होगा, तो ये बेटा नेक्स्ट अपना टारगेट यहाँ पर जरूर रखिएगा। अक्टूबर 2025 में रिजल्ट आ जाएगा, सितंबर या अक्टूबर के आसपास ये आप लोगों के इंटरव्यू सेशंस जो हैं वो शेड्यूल कर दिए जाएंगे। हालांकि इंटरव्यू डेट्स पहले नहीं होना चाहिए क्योंकि हो सकता है ये आसपास ही रहेंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। तो अक्टूबर हम लोग कहेंगे कि अक्टूबर जो है वो हमारा इंटरव्यू सेशन हो जाएगा और अक्टूबर में ही हमारा डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट आ जाएगा। तो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको तारीखों के बारे में पता होना चाहिए ताकि आप मेंटली तैयार रहें कि मुझे कब कितनी चीजें कितने हालातों में करनी है, ताकि समय पर सारी चीजें पूरी हो जाएं और आप एग्जाम को क्रैक कर पाओ। राइट सर, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो सबसे बड़ा सवाल जो आपके मन में आता है वो है कि सर एज क्राइटेरिया में क्या होने वाला है, एलिजिबिलिटी है या नहीं है। तो बेटा बहुत सिंपल सी चीज है, ये दोनों के दोनों तारीख बेटा इंक्लूडेड होती है, ठीक है, ये दोनों तारीख इंक्लूडेड होती है। सपोज करो किसी बच्चे का जन्मदिन जो है वो बेटा थर्ड जनवरी 2006 है, थर्ड जनवरी 2006 है। मैं चार एग्जाम्पल ले रहा हूं, एक सॉरी जनवरी नहीं, इसके हिसाब से थर्ड जुलाई 2006 है। और किसी बच्चे का जो जन्मदिन है बेटा वो हमारे पास मान लो फर्स्ट जुलाई 2006 है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हमने कहा कि सर फर्स्ट जुलाई 2009 आ, से पहले हमारे पास मान लो थर्टीएथ जून 2009 है और दूसरी जगह पे सेकेंड जुलाई 2009 है। तो इस बात को समझो आपको क्या इसमें पकड़ना है जिस वजह से आप बार बार कंफ्यूज हो जाते हो। यहाँ पर ये कह रहा है कि सर 2 जुलाई 2006 से 1 जुलाई 2009 के बीच में जिसका भी जन्मदिन होगा वो NDA 1 2025 के लिए एलिजिबल पाया जाएगा। यानी अगर किसी का बर्थडे थर्ड जुलाई 2006 है या फिर 30 जून 2009 है तो दोनों के दोनों एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। लेकिन अगर कोई बच्चा जो है वो 2 जुलाई से पहले यानी 1 जुलाई को बर्थडे है तो ये एलिजिबल नहीं होगा, और सेकेंड जुलाई 2009 जो कि 1 जुलाई 2009 के बाद आता है तो ये भी एलिजिबल नहीं होगा। तो हमें यहां से लेके यहां तक के बीच में अगर किसी का जन्मदिन आता है तो वो एलिजिबल पाया जाएगा। सेम बेटा NDA 2 2025 के लिए सेकेंड जनवरी 2007 से फर्स्ट जनवरी 2010 तक का जो समय है, जो आपका एज होना चाहिए वो इस हिसाब से सेट किया गया है। तो आप इसे ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं, और अगर एलिजिबल हैं तो कौन से वाले एग्जामिनेशन के लिए है। ये सबसे पहला और बहुत ही कॉमन सा डाउट आपके लिए आता है, राइट जी। नेक्स्ट अगर मैं क्वालिफिकेशंस की बात करूं तो क्वालिफिकेशन में बड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो बहुत अच्छे से क्लियर कर लो यहीं पर। क्वालिफिकेशन में यह है कि एयरफोर्स और नेवल के कैडेट एंट्री स्कीम के अंदर अगर बात करें तो एस्पिरेंट जो है वो दसवीं और बारहवीं पास आउट होने चाहिए। अच्छा, अगर वो ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं या फिर ट्वेल्थ कर चुके हैं तो उनके पास पीसीएम होना बेहद ज़रूरी है। विदाउट पीसीएम आप एयरफोर्स विंग या फिर नेवल विंग में नहीं जा सकते हैं। अच्छा, दूसरा अगर मैं आर्मी विंग की बात करूं तो आर्मी विंग में ऐसी कोई क्राइटेरिया नहीं है। आर्मी विंग में एस्पिरेंट बस ट्वेल्थ पास होना चाहिए, बस इतना ही। और यहाँ पर एक और चीज नोट करने वाली बात होती है कि जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं, twelfth appearing candidates can also apply for the examination, वो भी एलिजिबल होते हैं। लेकिन एक चीज मैं नोट यहां पर लगा देना चाहूंगा, दूसरा note, class eleventh appearing are not eligible. देखो बेटा, एलिजिबिलिटी यूपीएससी ने तो नहीं दी है, लेकिन फिर भी बच्चे भरते हैं, तो ये आपके ऊपर रहता है कि आप भरना चाहते हो कि नहीं भरना चाहते हो। मैं कहता हूं अपना एनर्जी, टाइम और रिसोर्सेज वेस्ट मत करो बेटा। आप एग्जाम के बजाय, एग्जाम को फोकस करने के बजाय आप एग्जाम की तैयारी पर फोकस करो। जैसे ही आप क्लास इलेवन पास हो जाओ तो आप यूपीएससी के हिसाब से एलिजिबल भी हो चुके हो। अब इसके बाद तैयारी करो। देखो बेटा, डेफिनेटली आप बहुत सुकून से पढ़ाई भी कर पाओगे, तैयारी भी कर पाओगे और साथ ही एग्जाम को क्रैक करने की सही स्ट्रेटेजी भी फॉलो कर पाओगे। लेकिन अगर आप पहले से ये सोच के आ जाते हो कि क्लास इलेवन में भी पेपर दूंगा, क्लास ट्वेल्थ में भी दूंगा, लेकिन आपसे हो कुछ नहीं पाता है, क्योंकि आप हर बार हर बार सेम प्रेशर से गुजर रहे हो तो छह महीने का। जब आप क्लास इलेवन में तैयारी करना शुरू कर रहे हो तो क्यों अपने आप को छह महीने क्यों दे रहे हो? क्या तुम अपने आप को एक साल का समय नहीं दे सकते? क्या इतने बुरे हो तुम? पूछना अपनी मम्मी से, है ना, क्या इतना बुरा हूं मैं? ऐसे नहीं। तो बहुत सीधी सी बात है, अपने ऊपर थोड़ा सा रिलीफ करो कि हाँ मैं एक साल के अंदर इस पूरे सिलेबस को तैयार करूंगा, अच्छे से तैयार करूंगा, जो जो मुझे बताया जा रहा है, जैसे जैसे मुझे बताया जा रहा है, जितना बताया जा रहा है वो मैं सब करूंगा। अगर आपके पास समय है तो बेटा सही समय का सही उपयोग करो। और अगर कोई ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहा है तो वो भी बेटा ट्वेल्थ क्लास पे प्राइमरी फोकस करे, ना कि NDA के एग्जामिनेशन पे। ये मैं बार बार बोलता हूं, मैं फिर से बोल रहा हूं, कि आपको ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस पहले पढ़ना है, उसके बाद आपको बहुत अच्छा खासा समय मिल रहा है तो आप nda पर पूरा जोर लगाइए। लेकिन अगर नहीं मिल रहा है तो आराम से अपने आप को वही छः महीने से एक साल का समय दीजिए ताकि आप प्रिपरेशन अच्छे से करें और जैसे ही आपके एग्जामिनेशन ओवर हो आप nda की तैयारी में लग जाएं, है ना। अपने आप को प्रेशराइज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रेशराइज करोगे तो काम कभी भी नहीं बनेगा, बिकॉज आपकी हाई परफॉर्मेंस वाली जो चीज होती है वो कभी सामने नहीं आ पाएगी अगर आप हमेशा प्रेशर में ही रहोगे। तो रिलैक्स होकर आपको तैयारी करनी है, कोई बहुत ही ज्यादा मुश्किल एग्जामिनेशन नहीं है, आसान होता है। सही स्ट्रैटेजी को फॉलो करोगे तो definitely you can crack this examination. Okay, चलिए नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो एग्जाम का पैटर्न कैसा था, मोड ऑफ एग्जामिनेशन बेटा पेन पेपर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है, ठीक है, आप गोले भरते हो। नंबर ऑफ क्वेश्चन जो एमसीक्यू टाइप होता है, चार ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, यानी चार ऑप्शंस होते हैं एबीसीडी, उनमें से एक सही होता है। लैंग्वेज ऑफ पेपर जो है बेटा हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपके लिए आएगा। सेक्शंस बेटा पेपर वन मैथ्स का जिसमें 120 सवाल रहेंगे, पेपर टू जीएटी का जिसमें 150 सवाल रहेंगे। ड्यूरेशन क्या है, ड्यूरेशन दोनों पेपर बेटा ढाई ढाई घंटे के होंगे, यानी पहले पेपर वन मैथ्स का होगा, फिर उसके बाद थोड़ा सा गैप लेकर पेपर टू जीएटी का होगा, दोनों ढाई घंटे के पेपर होंगे। मार्किंग स्कीम बेटा मैथ्स में 300 मार्क्स आपको मैक्सिमम मिल सकते हैं, जिसमें हर क्वेश्चन के आपको ढाई मार्क्स मिलेंगे सही करने पर और minus zero point eight three marks आपके कट जाएंगे अगर आपने कोई भी गलत जवाब दिया। अगर आपने क्वेश्चन को बिना मार्क किए खाली छोड़ दिया है तो आपका ना कोई मार्क्स मिलेंगे ना ही कोई मार्क्स कटेंगे, तो उसमें कोई लॉस या गेन नहीं है। सेम जीएटी में अगर देखें तो 600 मार्क्स का पेपर होगा 150 सवालों के लिए, जिसमें चार मार्क्स प्रति क्वेश्चन आपको सही करने पर मिलेंगे और 1.33 मार्क्स जो है वो कट जाएंगे फॉर ईच रॉन्ग आंसर। तो आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि मैथमेटिक्स मुश्किल होने के साथ साथ कम स्कोर भी दे रहा है और जीएटी थोड़ा कंपैरेटिवली आसान होने के साथ साथ ज्यादा मार्क्स दे रहा है, तो आपको अपना स्कोर जो है वो मैथ्स के थ्रू नहीं जीएटी के थ्रू बूस्ट करना है। यहाँ पर एक चीज मैं इंपॉर्टेंट नोट लगा देता हूं कि इस जीएटी के अंदर बेटा 50 क्वेश्चन आपको कौन से आ, सेक्शन से मिलेंगे और वो मिलते हैं बेटा आपको इंग्लिश में से। तो ये एक गेम चेंजर हो सकता है, अगर आप 50 के 50 सवाल इंग्लिश के सही कर सकते हो तो आप 200 मार्क्स बहुत ही आराम से गेन कर सकते हो, जो मैथ्स में पूरी ताकत लगाने के बाद भी बच्चे नहीं स्कोर कर पाते हैं। तो इंग्लिश को आपको बहुत बहुत ही ज्यादा ध्यान से पढ़ना है ताकि आप इसमें से मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर सको। और अगर आप ट्रेंड को देखोगे तो इंग्लिश का पेपर कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, जेन्युइन सी चीज़ें, कॉमन वर्ड्स होते हैं, कॉमन वोकैब्स होती है, ग्रामर भी ठीक ठाक सी होती है। हाँ, कुछ बच्चों के लिए डिफिकल्ट लग सकता है जिनको कभी भी इंग्लिश का बैकग्राउंड से कोई नाता ना हो, तो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन उसे भी अचीव किया जा सकता है। निरंतर प्रयास करते हुए, आपको जैसे जो बताया जा रहा है वैसे वैसे तैयारी करते हुए आप इसे भी अचीव कर सकते हो, राइट। तो इंग्लिश बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। फिर अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूँ तो पेपर वन जो है वो मेजरली पांच सेक्शंस में तैयार होता है, जिसमें एनालिटिकल ज्योमेट्री आती है, जैसे coordinate geometry, straight lines, conic sections, ठीक है, वेक्टर थ्री डी ज्योमेट्री, ये सारी चीज़ें आ जाती है एनालिटिकल ज्योमेट्री के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है डिफरेंशियल एंड इंटीग्रल कैलकुलस, जो कि लिमिट्स एंड कॉन्टिन्यूटी, डेरिवेटिव्स है ना, application of derivatives, integration, application of integration और डिफरेंशियल इक्वेशन, ये सब मिलाकर आता है। इसमें फंक्शंस भी इन्वॉल्व हो जाता है क्योंकि फंक्शंस भी कैलकुलस का ही हिस्सा होता है। फिर अगर मैं ट्रिगोनोमेट्री की बात करूं तो ट्रिग्नोमेट्री तो कंप्लीट ट्रिग्नोमेट्री, जहां आप ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक से पढ़ना शुरू करते हो और खत्म कहां करते हो, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, जो कि इनवर्स फंक्शंस का कॉन्सेप्ट होता है। साथ ही स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी, इसके अंदर बेटा बाइनोमियल थ्योरम भी आ जाते हैं, परमुटेशन कॉम्बिनेशन वगैरह भी आ जाते हैं, तो ये सब मिलाकर। और लास्ट में आता है एल्जेब्रा, जिसमें quadratic equation, sequence series, arithmetic progressions में आ जाते हैं, और बेटा कुछ रिलेशन फंक्शंस आ जाते हैं, सेट थियरी आ जाती है। तो ऐसे टॉपिक्स जो हैं वो अलजेब्रा के अंदर काउंट कर लिए जाते हैं। तो ये मेजर हमारा सिलेबस रहता है, जिसमें सभी सेक्शंस का करीब करीब एक जैसा सा वेटेज होता है। एनालिटिकल ज्योमेट्री की बात करें तो यहाँ पर हमारे पंद्रह से बीस सवाल पूछ लिए जाते हैं, डिफरेंशियल एंड इंटीग्रल कैलकुलस तीस से पैंतीस सवाल पूछ लिए जाते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में कम से कम हमारे पंद्रह से बीस सवाल पूछ लिए जाते हैं, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी में बीस से पच्चीस सवाल पूछ लिए जाते हैं, अलजेब्रा के अंदर हमारे बीस से पच्चीस सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो ये एक मोटा मोटी बैलेंस्ड आपके सेक्शंस रहते हैं मैथमेटिक्स के अंदर। और फिर उसके बाद अगर मैं पेपर टू जीएटी की बात करूं तो पार्ट ए इंग्लिश, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर और वोकैबुलरी से ही भरा हुआ है, और डिटेल में आपको इंग्लिश के सर बताएंगे जब आप किसी इंग्लिश के सर से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। बाकी पार्ट बी जनरल नॉलेज के अंदर physics, chemistry, biology, history, geography, polity, economics and current events. बेटा अगर मैं सिर्फ इसमें आ, किन की बात करूं, मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की बात करूं तो ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है। ये क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट्स को बस छूता है, उसके घोर अंदर तक जाने की कोशिश नहीं करता है। लेकिन ये कौन से कॉन्सेप्ट तक सीमित है, हम कहेंगे क्लास नाइन्थ और टेंथ की अगर आपको साइंस बहुत अच्छे से समझ में आती है, बिल्कुल बढ़िया लेवल पर समझ में आती है, तो आप इनके क्वेश्चंस को आराम से क्रैक कर सकते हो, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ के लेवल को एकदम चरम सीमा पर ले जाने के बाद सवालों को पूछा जाता है, ठीक है। और इलेवन ट्वेल्थ के बाद छोटे मोटे से कॉन्सेप्ट से सवालों को पूछ लिया जाता है। तो अच्छी खासी तैयारी आप यहाँ पर कर सकते हो अगर आपने क्लास टेंथ में अच्छे से साइंस पढ़ी है। बस क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जितनी भी आपको टीचर लेवल तक पढ़ाएं उतना आपको पढ़ना होता है। नेक्स्ट आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी, बेटा ये थोड़ा सा अच्छे लेवल पे पूछी जाती है क्योंकि ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट्स से मिलाकर आपसे पूछी जाती है, यानी ये बिल्कुल बेसिक नहीं होती है, बहुत अच्छे लेवल पे होती है, ठीक है। और करंट इवेंट्स तो बेटा आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है बेटा न्यूज़पेपर, तो पढ़ना ही पढ़ना है, अच्छा न्यूज़पेपर पढ़ना है, जैसे कि हिंदू हो गया, इस तरह के न्यूज़पेपर जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही ज़्यादा सही अखबार माने जाते हैं। तो न्यूज़पेपर पढ़ने के दो फायदे होंगे बेटा, पहला तो आपको करंट इवेंट्स के साथ जुड़े रहोगे और उसका कनेक्शन बेटा आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स के साथ मिलता ही रहेगा। लेकिन दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है बेटा इंग्लिश की रीडिंग हैबिट आपकी बहुत अच्छी हो जाती है। जितना आप इंग्लिश को पढ़ते हो उतना आपको वो वर्ड्स याद होने शुरू हो जाते हैं और कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट आपको कहाँ मिलेगा बेटा, पार्ट ए, जीएटी के पार्ट ए यानी इंग्लिश वाले सवालों में मिलेगा, जहां 50 क्वेश्चंस यानी 200 मार्क्स तक का टारगेट अचीव करके बैठे हो। तो डेफिनेटली न्यूज़पेपर का हाथ तो आज ही पकड़ लेना है, ठीक है, आज से ही पकड़ लेना है, राइट सर। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि प्रिपरेशन टिप्स वगैरह कैसे करनी है, तो मैं अगर बात करूं तो सबसे पहली चीज जो बच्चे को करनी चाहिए वो है सिलेबस को अच्छे से पहचाने। अगर वो सिलेबस को नहीं पहचान रहा है तो वो एफर्ट तो लगाएगा लेकिन उसे पता नहीं है कि रुकना कहाँ पर है, कहाँ पर हमें आ, कि, किस लिमिट तक पढ़ना है, कहाँ पर हमें कहाँ और ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। तो सिलेबस को बहुत अच्छे से समझना ज़रूरी है और उसे समझने के बाद अपने वीक पॉइंट्स और अपने स्ट्रेंथ्स को पहचान लेना है कि मुझे मान लो किसी बच्चे की मैथ्स अच्छी होती है, किसी बच्चे की मैथ्स बहुत ख़राब होती है, किसी बच्चे की ज्योग्राफी बहुत अच्छी होती है, किसी की ख़राब होती है। तो अपने वीकनेस और स्ट्रेंथ्स को पहचानिए और पहले ही दिन से आपको उन्हीं वीकनेस के ऊपर ज़्यादा काम करना है, ताकि जिन वीकनेस की वजह से आप पेपर में फेलियर फेस करते हो वो वीकनेस भी आपको कुछ इतने मार्क्स तो देकर जाए ताकि आप स्कोर अच्छा कर पाएं और अच्छे से मेरिट लिस्ट में नाम ला पाएं। आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूं? तो एग्जैक्टली इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, स्ट्रेंथ्स और वीकनेस पहचानना बहुत ज़रूरी है। और अगर कोई फ्रेश बच्चा तैयारी करना शुरू कर रहा है, यानी उसने पहली बार पेपर भरा है या फिर वो देने की सोच रहा है, तो हमेशा बेटा बेसिक से शुरू करें। आपको पढ़ाने वाले बहुत ऐसे मिल जाएंगे जो कि आपको पहले बता देंगे कि भैया ये nda के मैथ्स में ये आता है, ये आता है, ये आता है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा दिए जाएंगे और आपको लगेगा कि वाह क्या बढ़िया हो रहा है। लेकिन अगर आपने पहले कभी भी nda नहीं पढ़ा है या फिर आपने उससे पहले के भी कॉन्सेप्ट्स, अगर मान लीजिए स्कूल टाइम के कॉन्सेप्ट्स आपके कमज़ोर हैं, तो बेटा nda क्रैक करना एक बुरे सपने जैसा आपके लिए हो जाएगा और आपको इतना डीमोटिवेटिंग फील होगा, क्योंकि पढ़ाया बहुत अच्छे लेवल पे जा रहा है लेकिन उसको समझने के लिए जो चीज़ बेसिक्स में चाहिए थी वो आपको नहीं पता है। तो हमेशा बेसिक्स से स्टार्ट करें, क्योंकि जब आप बेसिक्स को मजबूत करते हैं तो ऑटोमेटिकली उससे ऊपर के टॉपिक्स आपको बहुत अच्छे से समझ में आने शुरू हो जाते हैं और जब समझ में आते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस भरता है और कॉन्फिडेंस भरते भरते आप उसको बड़े ही आराम से ग्रास्प करते हुए चीज़ों को डाइजेस्ट करते हो और पेपर की तैयारी होती रहती है। तो आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने होते अगर आपके बेसिक्स बहुत अच्छे हैं तो। याद रखिएगा बेटा, कोई शॉर्टकट नहीं है, आपको कोई रातों रात कोई चीज़ नहीं सिखाई जा सकती, निरंतर प्रयास करने का ही नतीजा होता है जब कोई सक्सेसफुल बनता है, ठीक है बेटा। अच्छा, फॉर कुछ famous study material for preparation आपको जरूर लेने चाहिए। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर क्या क्लास लेने से हो जाएगा? नहीं बेटा, क्लास लेने के अंदर मैं बहुत सिंपल सी बात बताता हूँ। क्लास के अंदर आपको दस सवाल करवा दिए गए, आपको कुछ प्रैक्टिस मटेरियल के लिए दस से बीस सवाल दे दिए गए, तो आपका क्या तीस सवाल कर लेने से क्या आपका पूरा प्रैक्टिस हो जाएगा? कभी भी नहीं। तो ये बात याद रखिएगा बेटा, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, उनके कुछ फेमस, जो भी मार्केट में फेमस किताबें आपको लगती हैं आप वो जरूर लीजिए। हर किताब अच्छी अपने आप में अच्छी होती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कुछ की कुछ खास बात होती है, कुछ की कुछ खास बात होती है। टारगेटेड, जैसे बेटा मार्केट में आप फोन लेने जाते हो तो आप सोचते हो ना कि मुझे फोन कैसा लेना चाहिए, जस्ट जो चमक रहा है वो ले लिया। तो समझदार इंसान फोन वो खरीदेगा, जैसे कि अगर मान लो उसे फोटोग्राफी करनी है तो वो ऐसा फोन लेगा जिसमें कैमरा के फीचर्स अच्छे हों, बैटरी चाहे थोड़ी सी ठंडी क्यों ना हो, ठीक है। या फिर किसी ऐसे को चाहिए कि भैया मुझे तो दो दिन तक फ़ोन चलाना है, मुझे ऐसा फ़ोन चाहिए, तो वो मार्केट में जाके ऐसा फ़ोन ढूंढेगा जिसकी बैटरी लाइफ अच्छी हो, भले ही कैमरा और प्रोसेसर थोड़ा सा डाउन हो। तो आपको ये सोचना है कि मेरी कमजोरी क्या है, आपको उस किताब को फॉलो करना चाहिए जिससे आपके ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। जैसे कि मैं थोड़ी सी मदद करूं अगर मैथमेटिक्स के टिप्स के लिए, तो अगर कोई बच्चा बिल्कुल भी मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट नहीं लाता है तो उसे बेटा ऑब्वियसली बात है शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से करनी चाहिए, और आर डी शर्मा के लिए उसे तैयार रहना चाहिए कि आर डी शर्मा भी करनी है। और आर डी शर्मा किसी बच्चे के पास अगर नहीं है स्कूल में तो वो R S Agarwal, M L Agarwal या फिर के सी सिन्हा जैसी कोई भी हेल्प बुक का इस्तेमाल कर सकता है आर डी शर्मा की जगह। बट मेरी तरफ से प्रेफरेबल बुक कौन सी होती है, आर डी शर्मा होती है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं R S Agarwal for NDA, ये बेटा मस्ट बुक है किसी भी बिगिनर के लिए जो पहली बार एग्जाम दे रहा है। आर एस अग्रवाल की किताब की जो NDA की किताब है, इसकी खास बात यह है कि ये NDA के लेवल को मैच करते हुए बच्चे को सिखाता है अपनी किताब में। तो ये बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है, बहुत ज़्यादा आसान भी नहीं है। तो ये इस किताब की खासियत है कि NDA के एग्जामिनेशन के लेवल को ध्यान में रखते हुए दिया जाता है। और चौदह साल की पीवाईक्यूज की एक कलेक्शन आती है बेटा दिशा पब्लिकेशंस की तरफ से, तो आप इस किताब को देख सकते हो अगर आप पीवाईक्यूज को सेग्रीगेटेड फॉर्मेट में प्रैक्टिस करना चाहते हो। जैसे पीवाईक्यू करने के लिए बच्चे क्या करते हैं, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेते हैं, तो उसमें कोई गलती नहीं है, बिल्कुल कर सकते हो। लेकिन अब उसमें क्या है, हर चैप्टर के डिफाइंड पीवाईक्यूज हैं, तो आप क्या कर सकते हो, चौदह साल के पीवाईक्यू बाय दिशा पब्लिकेशंस कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या है, चैप्टर वाइज बेटा आप लोगों को पीवाईक्यूज मिल जाते हैं। दूसरा, इसका एक ऑल्टरनेट देता हूं, अगर आप ये किताब नहीं खरीदना चाहते हो तो मैं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर स्पेशल क्लासेस चलाता हूं, जिसमें मैं पांच साल के क्वेश्चन पेपर्स का जो मतलब कोई चैप्टर वाइज क्वेश्चन जरूर हुए तो वो मैं सारे के सारे पांच साल के तो जरूर करवाता हूं। तो आप बेटा मेरे साथ तैयारी कर सकते हो या फिर आप इस किताब को खरीद के खुद से भी तैयारी कर सकते हो। दूसरा बेटा पाथ फाइंडर बाय अरिहंत, ये किताब जो है इसकी अच्छी बात यह है कि ये बिगिनर्स के लिए नहीं है। ये बिगिनर्स अगर खरीद लेते तो वो डीमोटिवेट हो जाते हैं, उनसे सवाल नहीं बनते हैं, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन होते हैं। इसमें कम ही आपको मॉडरेट लेवल के सवाल मिलेंगे, ज्यादातर आपको डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे, जो अच्छे हाई कॉन्सेप्चुअल है, हाई ऑर्डर थिंकिंग सवाल होंगे, ऐसे सवाल मिलेंगे। तो ये ये किताब आप सर क्यों रिकमेंड कर रहे हो? ये मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि अगर किसी बच्चे ने पहली बार तैयारी कर ली है, उसने आर एस अग्रवाल कर लिए, पी वाई क्यूज कर लिए, बहुत तरीके से प्रैक्टिस कर ली, लेकिन अब वो कहता है कि सर मुझे कुछ नया चाहिए, तो उसे ये अरिहंत की किताब लेनी चाहिए पाथफाइंडर। तो ये आपके ट्रांसफॉर्मेशन में काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आप एक लेवल वन में हो तो लेवल टू तक जाने के लिए आपको बहुत बढ़िया ये मदद करेगा। लेकिन कोई भी बिगिनर बच्चा इस किताब को फॉलो ना करें, क्योंकि बिगिनर स्टेज में आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है और डिफिकल्ट होने के बावजूद आप क्या हो जाओगे, डीमोटिवेटेड फील करोगे, जो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आपने शुरू किया और स्टार्टिंग में ही आप डीमोटिवेट होने शुरू हो गए। ठीक है, तो पॉइंट आपको समझ में आ गया है। नेक्स्ट जो मेरी तरफ से बात होती है कि आपको मैथमेटिक्स के लिए प्रिपरेशन में क्या क्या बातें ध्यान रखनी है, जो पहले दिन से शुरू करनी है। ये बात मैं देखो अभी सरकास्टिक फॉर्म में बोल रहा हूँ कि एंड में आके बच्चे हमसे कहते हैं कि सर जी आप एक फार्मूला शीट बना दो ना प्लीज़। भाई ये फार्मूला शीट बनाने का काम टीचर का था या आपका था? सच्ची बताओ, अगर आपने अपने लिए ही काम नहीं किया तो बेटा कोई आपके लिए क्यों काम करेगा? बिल्कुल भी नहीं। ये बहुत ही गलत एटीट्यूड है। और जब आप ऑफिसर बनना चाहते हो तो बेटा ऑफिसर बनने के लिए आपका ये एटीट्यूड कभी भी सक्सेसफुल आपको नहीं होने देगा। हमेशा सबसे पहले अपनी नीडफुल चीज़ों को खुद करने की आदत डालें और कोशिश ये करें कि हाँ आपको तैयार करना है जो जो आपको बताया जा रहा है। तो सबसे पहले बेटा create formula and identity sheet ये ज़रूर बनाएं बेटा। क्लास नाइन्थ और टेंथ के अंदर बहुत सारे फॉर्मूले ऐसे होते हैं, बहुत सारे आइडेंटिटीज होती हैं जो बच्चे को याद ही नहीं होती हैं। तो भाई सबसे पहले तो याद करो और याद करने के साथ साथ उनका एक बड़ा सा चार्ट बनाकर अपने दीवार पे चिपका डालो, ताकि जब भी जरूरत पड़े आप उसको इस्तेमाल कर सको। दूसरा बेटा create theorem and result sheet. बेटा बहुत सारे जियोमेट्री के थ्योरम होते हैं, बहुत सारे जियोमेट्री के रिजल्ट्स होते हैं, कंक्लूजन्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा काम आते हैं। अगर आप NDA 2 2024 का एग्जामिनेशन देखोगे, NDA 1 2024 का एग्जामिनेशन देखोगे, तो डायरेक्टली क्लास टेंथ के सर्कल्स की थ्योरम से क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। ठीक है, स्ट्रेट लाइंस की मदद से क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स, करस्पॉन्डिंग एंगल्स वगैरह वगैरह वगैरह, कितने ही कॉन्सेप्ट जो है वो हमारे बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड काम आ रहे होते हैं। तो आपको बेटा क्लास नाइन्थ और टेंथ के थ्योरम्स पता भी होने चाहिए, उनको लगाना भी आना चाहिए। प्रूफ करना आए ना आए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो आपको अप्लाई करना जरूर आना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज आपको करनी है। और जैसे ही आपने ये कर लिया तो तीसरा स्टेप है बेटा, साथ साथ नहीं करना है आपको। जब भी आप मान लो कोई टीचर से आप क्लासेस कंटिन्यू कर रहे हो, मान लो आप मेरे साथ क्लास कंटिन्यू कर रहे हो और मैंने आपको ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दी, ठीक है, मैंने आपको ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दी, तो ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने के बाद तुरंत बाद आपको क्या शुरू करना है बेटा, आपको ट्रिग्नोमेट्री की आर डी शर्मा शुरू कर देनी है। क्यों? क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री एक बच्चे का हमेशा से डरावना सपना रहा है। तो ट्रिग्नोमेट्री जितना अच्छे से आप बेहतरीन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी आपको वो फॉर्मूले याद होने शुरू होंगे, फॉर्मूले की वैरायटीज आपको पता चलेगी, क्वेश्चन की वैरायटीज पता चलेगी और एग्जाम में आया वो सवाल भी आप क्रैक कर पाओगे। तो ट्रिग्नोमेट्री के लिए आर डी शर्मा जरूर सॉल्व करें, बाइनोमियल थ्योरम के लिए आर डी शर्मा करें, कोनिक सेक्शंस के लिए करें, मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स के लिए करें, सीक्वेंस सीरीज के लिए करें, लिमिट्स कंटिन्यूटी के लिए करें, डिफरेंशिएशन हो गया, एओडी हो गया, वेक्टर्स हो गया, थ्री डी हो गया, रिलेशन फंक्शन हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, इनके लिए तो डेफिनेटली 110% आपको आर डी शर्मा करनी ही करनी है। बाकी चैप्टर्स के लिए ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आपके पास समय है या नहीं है। इनका मतलब आपको इन आर डी शर्मा के हर एक सवाल को आपको करना है, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, कोई भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। अगर आप ये कर लेते हो तो बेटा इस बात का दावा करता हूं कि आपसे बेहतरीन मैथमेटिक्स शायद ही किसी की हो पाएगी आपके कंपटीशन में, अगर आप ये चीज़ फॉलो सच में करते हो। अगर आप कहीं पर भी ये करते हो कि अरे सर ने तो बोल दिया होगा, ऐसी बोल दिया होगा, हमें गधे की तरह लगा के रखने के लिए बोल दिया होगा, तो ये बेटा आपकी गलत सोच है। मैं सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ आपको सक्सेसफुल बनाने के लिए, ये मेहनत आपको करने के लिए बोल रहा हूं। इसमें मेरा कोई पर्सनल स्वार्थ नहीं है कि आप लगे रहो या फिर कुछ ऐसा, क्योंकि ये सब चैप्टर्स ऐसे हैं जिनके डायरेक्ट क्वेश्चंस आर डी शर्मा से पेपर में पूछ लिए जाते हैं, जिनकी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस जो है अगर आर डी शर्मा से करते हो तो आपको nda को भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अच्छा ये वैरायटी का क्वेश्चन हमने किया हुआ है, हालांकि सवाल थोड़ा अलग है लेकिन वैरायटी सेम है। तो वैरायटी को ही नहीं पहचानोगे तो बेटा पेपर कैसे क्रैक करोगे, है ना। हर बार आपको यही लग रहा होगा कि नया सवाल आएगा, नया सवाल आएगा। सवाल नया नहीं होता है, सवाल के कॉन्सेप्ट सेम होते हैं, बस आपको थोड़ा सा वैरायटी चेंज कर दिया जाता है कि अच्छा इस बार ऐसे पूछ लेता हूं, क्या पता बच्चा फंस जाए। तो बस आपको वैरायटी को समझने की जरूरत होती है। अच्छा, और मेरा मानना यह है कि बेटा जब आप इस तरीके के बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेट कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, एक कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन को तैयार करने के लिए प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत होती है, तो आप कोई ना कोई बैच ज़रूर ज्वाइन कीजिए, ठीक है। ज़रूर उस बैच के अंदर पढ़कर आप किसी भी टीचर से जब जानने को मिलता है आपको कि हाँ क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, तो ये प्रॉपर गाइडेंस अगर आपको मिल जाए तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। क्योंकि कई बार अगर बच्चे को नहीं पता होता है तो वो बड़ा डीमोटिवेटेड फील करता है कि सर कितना पढ़े कितना पढ़े, नहीं समझ में आता है, तो इसलिए proper guidance is very important, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि टीचर्स डे के उपलक्ष्य पर अनअकैडमी आप लोगों के लिए एक ऑफर लेकर आ रहा है जो कि 50% ऑफ है ऑन डिफेंस एग्जाम्स के सब्सक्रिप्शंस पर, जिसमें NDA, CDS, AFCAT वगैरह वगैरह सभी एग्जामिनेशन को केटर किया जाएगा, CAPF भी केटर किया जाएगा। तो अगर आप ये सब्सक्रिप्शन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको मिलेगा अभी विजय बैच, जो कि कंप्लीट बैच रहेगा 2025 के फर्स्ट एग्जामिनेशन के लिए, nda वाले बच्चों के लिए। लेकिन यहीं पर आपने देखा कि सीडीएस का बैच भी है, तो अगर कोई आप में से कोई बच्चा जो अब सीडीएस के लिए प्रिपरेशन करना चाहता है तो वो सीडीएस के लिए इस लक्ष्य कंप्लीट बैच को ज्वाइन कर सकता है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको ये कूपन कोड इस्तेमाल करना है जो कि A K H I L S I R Akhil sir, ये कूपन कोड को इस्तेमाल करोगे तो आपको ये 50% का डिस्काउंट जो है ये अवेल करने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि देखो आपको आइडिया तो लग ही रहा होगा कि छह महीने का जो सब्सक्रिप्शन होगा वो मात्र आपका तेईस सौ रुपये के आसपास है, चौबीस सौ रुपये के आसपास है। तो तीन सौ चार सौ रुपये अगर हम लोग अंदाजा ले, साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये के बीच में आपका पर मंथ सब्सक्रिप्शन लग रहा है, जिसमें बेहतरीन टीचर्स की टीम आप लोगों को तैयार करेगी बेटा nda examination और सीडीएस एग्जामिनेशन के लिए। तो आप इस कूपन कोड के सहारे ये फिफ्टी परसेंट ऑफ पर ले सकते हैं। याद रखिएगा बेटा seven September is the last date जिसमें आप ये ऑफर अवेल कर सकते हो। अगर ये चीज मिस हो गई तो फिर दोबारा जो फिफ्टी परसेंट वाला जो ऑफर है वो पता नहीं कब आएगा, है ना। तो आपको ये मिस नहीं करना है अपॉर्चुनिटी। अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको इसको गो थ्रू करना चाहिए। आप डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के थ्रू भी पूरा कोर्स पेज देख सकते हो कि कौन-कौन है। वैसे मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया है कि ये सेट ऑफ टीचर्स जो है वो मिलकर आप लोगों के विजय कंप्लीट बैच को आगे बढ़ाएंगे, और जिसके अंदर हम लोग कंप्लीट सिलेबस करने वाले हैं। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं, दो सौ से भी ज़्यादा लाइव क्लासेस हैं, comprehensive study material, doubt solving sessions हैं। और बेटा ये सितंबर चौदह से शुरू हो रहा है, तो आज ही इसे एनरोल करें। डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक मिल जाएगा। तो that's it. मेरे ख्याल से आप लोगों को जितनी बातें ज़रूरी थी, जो समझानी थी, वो मैंने आप लोगों को समझा दिया है। तो इसको फॉलो करें, अपने जीवन में उतारें और देखिए कैसे आपके लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आता है और इस ट्रांसफॉर्मेशन के साथ सक्सेसफुल बने। So thank you very much guys, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।